कुछ आइडिया तो लगाए होगा तो सेचुरेटेड जो मैंने बोला वोई चीज है यहाँ पर आप देख सकते एक बार देहें हूं सिंगल बॉंड बिटूइन दियर मोलिक्यूस एंड सेचुरेटेड विद हाइड्रोजन रूम टेंपरेटर पे इनकी फीसिकल स्टेट क्या होती है तो लेकिन ही अगर देंगे तो वह स्टेट चेंज हो जाती है आपको पता ही अच्छे से इडिस फॉंड नोसली इन एनिमल फूर्स तो किसमें प्रजेंट होता है सेचुरेटेड फूर्ड जनरली एनिमल फूर्ड म प्लान फूर्ड कौन कौन से कोकोनट ओएल है इनमें प्रजेंट होता है सेचुरेटेड फेट लेकिन अगर एनिमल फूर्ड के बात करें तो यह सब क्या है इनमें भी सेचुरेटेड फेट प्रजेट होता है ठीक है सोर्सेज एक बार और अच्छे से देख लीजिए और क्या क्या रहे जाता है एक बार रीड कर लीजिए जल्दी से आप एनिमल फूड अपने बात की उसी के अंदर और आगे देखें तो एक लाड होता है इसको लाड बोलता है इसके लाँ प्रोसेजड मीट है हैना बटर है, डेरी प्रोडक्स है और पाम ओईल और कोकोनट ओईल है फास्ट फूड इन सबसे जो फेट मिलता है वो कौन सा है सेचुरेटर फेट तो अब आप समझ गया होंगे इट इस नोट अ गूड इसलिए इसको ज्यादा लेना सही नहीं है डाइट में ठीक है तो यह हो गया एनिमल फूड से जिससे अपने को सेचुरेटर फेट मिल रहा है और यह हो गया प्लांट फूड से ठीक है इसके एडवांटेजिस बहुत कम है और एडवांटेजिस आपको पता है फेट सोलिवल विटामिन्स मिल जाते हैं इसके एडवांटेजिस वो इतने इंपोर्टेजिस नहीं इंपोर्टेजिस इंपोर्टेजिस वो क्या है It increases the bad cholesterol level Bad cholesterol is LDL Lower density lipoprotein उसको बढ़ाता है Triglyceride को भी बढ़ाता है That's why it is not a good lipid Good fat ठीक है? Now comes to the second type of fat That is unsaturated fat Unsaturated की definition अपनने पढ़ लिये समझ लिये Present single or more double ones है ना? तो एक double one भी हो सकता है एक triple one भी हो सकता है और जादा भी हो सकता है ठीक है? Clear है? अब बात करते हैं physical state है ना? तो room temperature पे unsaturated fat किस form में present होता है? Liquid form Okay? Saturated fat किस में? Solid में और unsaturated Liquid में आजा तू भी आजा Gate बन कर यही बेट जा जल्दी से बेट तो clear पता लगे है difference जोनों में? Saturated अंसaturated में अब और अगर आखे डिसकस करें आपन डिटेल में तो they are similar to saturated fatty acid in the context of carboxylic group है ना? तो CWH group दोनों में present होता है बस लेकिन carbon carbon की बीच में जो double bond है वो present होता है unsaturated fatty acid में sources इसके sources उसके sources को भी आप compare कर सकते हो इसमें generally plant food से जो मिलता है वो present होता है ना? तो कौन-कौन से vegetable oil जिसी soybean oil वगरा sunflower oil, olive oil, avocado oil, seeds, nuts, peanuts ये सब कुछ cannola oils लेकिन अगर animal origin food की बात करें तो कुछ types की fish फीश में जो present होता है वो unsaturated fat होता है ठीक है तो ये plant हो गया और फीश animal हो गया advantages देख लेता है वपन don't discuss advantages किसके? unsaturated fat के तो आप बेच सकते हो क्या-क्या advantages के? bad cholesterol को कम करता ये है ना? अब एक बात यहां रखता है जितने भी मैं आपको advantages भोड़ रहा हूं अगर आप limit से ज़्यादा ले रहे हो unsaturated fat को भी तो ये जो advantages ये किसमें convert हो जाएंगे disadvantage कि कोई भी चीज हो अगर वो आप normal से ज़्यादा amount में लेते हैं तो फिर वो harmful होती है inflammatory action तो अगर आप ये लेते हो तो inflammation भी कहीं न कहीं कम होगा क्योंकि antioxidant इसमें present होते है such as vitamin E vitamin E is a powerful antioxidant तो वो present होता है उसकी वज़े से बहुत सारे problems को ये prevent करता है such as cancer को prevent करता है heart disorders की risk को ये कम करता है skin को भी ये maintain करके रखता है और भी बहुत सारे इसके benefits है ना और इसमें essential fatty acid ज्यादा present होता है तो essential fatty acid के आप features पता है आपको और उसकी deficiency से क्या-क्या problem हो सकती है वो भी आपको पता है तो वो सारे इसमें अपन लिख सकता है bad cholesterol और triglycide का level ये reduce करता है disadvantages क्या है इसके canola oil पहले बार तो canola oil क्या होता है actual में जो normal होता है उसमें कुछ gene mutation वगेरा करवा के hybrid produce करके canola oil को produce किया जाता है ठीक है और तो ये वैसे तो unsaturated fat है इसलिए ये ठीक होता है health के लिए लेकिन अगर limit से ज़्यादा लिया जाया तो ये harmful होता है अब harmful होगा तो क्या-क्या problem कर सकता है heart की problem बढ़ा सकता है dementia promote कर सकता है growth and development को slow कर सकता है etc अब अपने बात की unsaturated वी two types के mono and poly है ना तो mono unsaturated fat mono unsaturated fat है ना they are found in high concentration तो mono unsaturated fat की बात करें तो अपने saturated में कुछ चीज है mono में रहेगी और कुछ poly में रहेगी तो जिसे peanut oil की बात की canola oil, olive oil, avocado, nuts, almonds तो यह सारी चीज़े जो है यह किसमें mono में आएगी और poly में आजाएगे walnuts, flap seeds, जो यह sea fishes होती है और canola oil में दोनों present होते हैं तो canola oil की special चीज़ यह है कि वैसे तो high होता है इसमें mono unsaturated fat लेकिन poly भी इसमें present होता है इसलिए इसको ठीक मानते है omega 3, omega 6 भी present होता है तो omega 3 fat is a type of puffer omega 3 fatty acid is a type of puffer ओके? और body जो है अपने आप इसको synthesize नहीं कर पाती है puffer है ना? किसको? omega 3 को ठीक है? An excellent way to get omega 3 fat is by eating fish 2-3 times a week अगर कहीं कहीं studies में बताया गया है अगर आप omega 3 fat की deficiency है तो अगर fish अगर आप ठीक ठाक amount में लेते हो तो यह जो deficiency को इसको fulfill किया जा सकता है American Heart Association है इसने suggest किया है क्या? कि add to 10% of daily calories should come from Pufa किसे मिलेगी? Pufa AHS याने कि American Heart Association suggest that 8 to 10% daily calories should come from Pufa and there is evidence that eating more Pufa up to 15% of daily calories in place of saturated fat can lower heart disease risk याने कि अगर आप unsaturated fat ठीक ठाक amount में लेते हैं तो आपके heart disease की problem को कम किया जा सकता है ठीक है? next third type of fat is trans fat कौन सी? trans fat सिद्धे खड़े हो trans fat trans fat क्या होता है? saturated आपन पेले भी पढ़ चुके हो unsaturated भी पढ़ रहा है प्यूफा भी पढ़ रखा है मूफा भी पढ़ रखा है यह क्या आगया टांस्वेट तो टांस्वेट जो है generally liquid form में present होता है और इसको solid form में convert किया जाता है artificially है ना? food industries में है ना? various techniques को use करके कैसे उसको अपन देखेंगे भी they are present in dairy products and in hydrogenated edible oil they are made by heating liquid vegetable oils in the presence of hydrogen gas and a catalyst और इस process को हम बोलते है hydrogenation कुल मिला के जो vegetable oils होते है उनका hydrogenation किया जाता है कैसे है? catalyst को use करके hydrogen gas की presence में तो partially hydrogenated vegetable oils makes them more stable and less likely to become rancid this process also converts the oil into a solid which which makes them function as margarine or shortening तो कुल मिला के आपने बात की है हमने किसकी कि vegetable oil को किस तरह से hydrogenation किया जाता है और उसको किस में convert करते है transfer for these reasons partially hydrogenated oils become master in restaurant and the food industry for frying for baked food okay जो भी snacks वगेरा जो यूज करते हैं packed item वो उनमे जंदली present होता है transfer and it is very harmful for us they are generally considered to be injures to help and however they are used in food industry as they increase the shelf life of the fried food अब use क्यों कर रहे है इसको क्योंकि अगर इसको use करने से वो ज्यादा दिन तक protected रहेगा जो भी packed food होता है जन्दली इसमें यही scene होता है oils containing puffer also have high content of transfer okay fast food में तो जन्दली present होता ही है इसके adverse effect क्या-क्या हो सकते है देख सकते हो chronic diseases हो सकती है systemic inflammations हो सकते है endothelial dysfunctions हो सकते है insulin resistance diabetes and adiposity यह सारी problems हो सकती किसके वज़े से transfered की होजे से and it is high in process food and bakery products where partially hydrated vegetable oils are used for cooking तो please avoid these type of food sources कहके है अपन वैसे discuss का चुके है फिर भी एक बार microwave popcorn जो होते है frozen pizza जो है refrigerated biscuit raw fried food french fries fried chicken cake यह सब चीजों में प्रांट फेड ज्यादा amount present होता है लड़के यह सब है transfered containing food so advantage it is advantage अपन थोड़ा बोड़ इसकोश कर चुके और देख लें पे थोड़ा सा trans fats are worst type of fat for the heart blood vessel and rest of body क्यों because they can increase LDL that is bad cholesterol and they can lower the good cholesterol HDL तो good को तो यह कम करते है और bad को यह बढ़ा देते है that's why they are injured they can create inflammation हमने unsaturated के लिए क्या बात किती वो anti-inflammatory होते है जबकि यह inflammation को increase कर सकते है auto-inflammation अगर increase होगा और भी immunity भी होगी तो आगे जाके diabetes, stroke other chronic conditions हो सकती है contribute to insulin resistance जो diabetes type 2 diabetes type 2 होता है वो क्या होता है insulin resistance में जाते है अपनी body तो वो insulin resistance को भी है induce करता है promote करता है and they decrease the risk of some types of cancer तो एक तरह से summarize form में अगर अपन बात करें तो यह सारी अपन आज की class के डिसकस किया है saturated fat क्या है unsaturated fat क्या है mufa क्या है omega 3 fatty acid omega 6 fatty acid कौन सी वाली fat में include करते हैं और trans fat के क्या-क्या effects है तो यह सारी चीज़े आपको पता होना चाहिए तब ही आप आगे जाके इसको अपनी clinical life में add करोगे तो आपको ज्यादा अच्छे result मिलेंगे पेशेंट के रिगार्डिंग केवल पेशेंट के रिगार्डिंग ने अपने खुद की और अपनी family अपने आसपड़ोस के जो neighbors हैं सबी की लिए अगर आप इनको implement करते हो तो आप वोगों को ज्यादा अच्छे result मिल सकते हैं okay clear है question क्या क्या आसकता है exam में तो आप देख सकते जो पढ़ाया है ये सारे question की form में बता दिये मैंने ये questions आसकता है हमारे exam में ठीक है